Hi guys, drugs medicine and pharma jobs YouTube channel में आप सबका स्वागत है दोस्तों। आज हम बात करेंगे लिपोमा के बारे में दोस्तों, कि लिपोमा क्या है, लिपोमा कितने प्रकार का होता है, लिपोमा के लक्षण क्या हैं, आप कैसे जान पाएंगे कि आपको लिपोमा हुआ है, लिपोमा के कारण क्या है, किस कारण से ये होता है और लिपोमा की रोकथाम क्या है, उसके बचाव के लिए आप क्या कर सकते हैं और लिपोमा का निदान कैसे किया जाता है, मतलब उसका डायग्नोसिस कोई टेस्ट है, कैसे doctor टेस्ट करके कैसे पता लगाएगा कि आपको लिपोमा हुआ, और लिपोमा का उपचार, तो उपचार में क्या उपचार है इसका। तो लिपोमा का एकमात्र उपचार आपको बता दूं वो सर्जरी है दोस्तों। अब हम इस वीडियो में ये सारी बातें करेंगे, सात विषय सूची है, इस टॉपिक पे हम बात करेंगे दोस्तों। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाली है। यह वीडियो सामान्य जानकारी के लिए है, कोई भी दवा लेने से पहले doctor की सलाह अवश्य लें। अगर कोई वीडियो देखकर दवाई लेता है तो व्यक्ति स्वयं जिम्मेदार होगा। धन्यवाद। लिपोमा क्या है? लिपोमा का मतलब है एक नरम वसायुक्त गांठ जो आपकी त्वचा के नीचे बढ़ती है या उंगलियों के दबाव से थोड़ा हिलने योग्य होता है और आमतौर पर दर्दनाक नहीं होता है। दुर्लभ मामलों में लिपोमा बढ़ सकता है और दर्दनाक या कैंसर भी बन सकता है। शरीर में ये वसा की गांठें शरीर के किसी भी हिस्से में पाई जा सकती हैं, जैसे पीठ पर लिपोमा, गर्दन में लिपोमा, पेट में लिपोमा आदि। लोग अक्सर लिपोमा को सिस्ट समझ लेते हैं, लेकिन लिपोमा सिस्ट को जैसी कोई चीज़ नहीं होती है। ये दो अलग-अलग स्थितियां हैं। सिस्ट के विपरीत लिपोमा त्वचा में गहराई तक बढ़ता है दोस्तों। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे प्रकार, कितने प्रकार का होता है लिपोमा। तो लिपोमा के प्रकार हैं, लिपोमा के कई प्रकार होते हैं। doctor माइक्रोस्कोप स्कोप के नीचे ऊतक को देखकर लिपोमा के प्रकार में अंतर करते हैं दोस्तों। तो लिपोमा के प्रकार फर्स्ट बता देता हूँ, पारंपरिक लिपोमा या लिपोमा का सबसे आम रूप है। सेकंड है असमान लिपोमा या इन ट्यूमर में गहरी वसा और बड़ी संख्या में कोशिकाएं होती हैं। थर्ड हो गया हाइबरनोमा, इस वृद्धि में पारंपरिक लिपोमा में पाए जाने वाले परिपक्व सफ़ेद वसा के बजाय भूरे रंग की वसा होती है। फोर्थ हो गया माइलोलिपोमा में वसा ऊतक पारंपरिक लिपोमा के विपरीत सफ़ेद रक्त कोशिकाओं का उत्पादन करता है। फाइव नंबर है दोस्तों, फाइव एक मिनट, फाइव नंबर है आपको बता देना चाहूँगा, spindle cell lipoma, one two three four five spindle cell lipoma. जैसा कि नाम से पता चलता है कि इस वृद्धि में वसा कोशिकाएं स्पिंडल जैसी दिखाई देती हैं। सिक्स है प्लियोफॉर्मिक लिपोमा, इस प्रकार के लिपोमा में विभिन्न प्रकार के और आकृति की वसा कोशिकाएं होती हैं। सेवन है फाइब्रोलिपोमा में वसा और रेशेदार ऊतक हो, दोनों होते हैं। आठ एंजियोलिपोमा, यदि आपके लिपोमा में बड़ी संख्या में रक्त वाहिकाओं के साथ साथ वसा भी है तो यह एंजियोलिपोमा है। तो लिपोमा के आठ प्रकार होते हैं दोस्तों, वो हमने आपको बता दिए। नेक्स्ट <clears throat> लक्षण, इसके क्या लक्षण हैं, आपको कैसे पता चलेगा कि आपको लिपोमा हुआ है? तो लिपोमा शरीर में कहीं भी हो सकता है, वे आमतौर पर होते हैं त्वचा के ठीक नीचे स्थित। ये आमतौर पर गर्दन, कंधों, पीठ, पेट, बाहों, जांघों में भी हो सकता है दोस्तों। स्पर्श करने पर मुलायम और आटे जैसे लगते हैं। हल्के उंगली के दबाव से भी वे आसानी से हिलते डुलते रहते हैं दोस्तों। आमतौर पर छोटे लिपोमा के आमतौर पर दो इंच फाइव सेंटीमीटर से कम व्यास के होते हैं, लेकिन वे बढ़ सकते हैं। कभी-कभी दर्दनाक लिपोमा हो सकता है यदि वे बढ़ते हैं और आसपास की नसों में नसों पर दबाव डालते हैं, यदि या यदि उनमें कई रक्त वाहिकाएँ होती हैं। तो आप देख सकते हैं राउंड शेप में होता है, यूजुअली पेनलेस, जैसा कि आप फोटो में देख पा रहे होंगे दोस्तों। तो लिपोमा के लक्षण आपको बता दिया। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे लिपोमा के कारण, किस कारण से होता है। आपको बता देना चाहूँ, लिपोमा के विकास के पीछे का सटीक अज्ञा कारण अज्ञात है, लेकिन इस स्थिति को जन्मजात माना जाता है। इसका मतलब है कि अगर आपके परिवार में इस स्थिति का इतिहास है तो आपको लिपोमा विकसित होने का जोखिम बढ़ जाता है। इस बीच कुछ स्थितियों में लिपोमा के विकास को बढ़ावा दे सकती है। इनमें शामिल है पहला ये देख सकते हैं Dercum disease, Gardner syndrome, Madelung disease और हेरेडिटरी लिपोमाटोसिस। तो ये सब जैसा कि पिक्चर में देख पा रहे हैं किस कारण से ये सब लिपोमा होता है दोस्तों। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट रोकथाम, प्रिवेंशन ऑफ लिपोमा। लिपोमा की रोकथाम कैसे की जाती है? तो आपको बता दूं दोस्तों, एक्सरसाइज रेगुलरली आप एक्सरसाइज करें और आप एल्कोहल का सेवन बिल्कुल ना करें दोस्तों। रिड्यूस वेट, अपना वेट को कम करें अगर आपका वेट बढ़ रहा है तो। मेंटेन हेल्दी कोलेस्ट्रॉल और अपना कोलेस्ट्रॉल लेवल को मेंटेन रखें, ज़्यादा ऑयली पदार्थ ना खाएं। अवॉइड सेडेंटरी लाइफस्टाइल, मतलब गति ही गतिविहीन ना हो, मतलब आप एक बैठे ही ना रहें, काम करते रहें दोस्तों। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे diagnosis of lipoma. Diagnosis of lipoma के बारे में बात करेंगे अब हम। इस कैसे डायग्नोस करेगा doctor, एक doctor कैसे डायग्नोस करेंगे कि आपको लिपोमा ही हुआ है? तो पहले तो आपसे doctor पूछेगा मेडिकल हिस्ट्री के बारे में दोस्तों। तो आपको सारी चीज़ें बतानी है कि कब हुआ, कैसे हुआ, क्या फील हो रहा है, तो ये सब चीज़ें। फिर वो फिजिकल एग्जामिनेशन doctor चेक करेगा उसको, जो वहाँ पे लिपोमा हुआ है उसको टच करके, हिला डुला के कैसे भी टच करेगा, वो बताएगा कि लिपोमा है या कुछ और है। Imaging test, M R I, C T scan, ultrasound, ये सब भी, ये सब जो भी है टेस्ट, ये सब टेस्ट मशीनों द्वारा करके भी पता लगाया जा सकता है। और फोर्थ नंबर है बायोप्सी। बायोप्सी में क्या होता है दोस्तों, इसमें भी माइक्रोस्कोप की सहायता से चेक किया जाता है दोस्तों। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे लिपोमा का उपचार के बारे में दोस्तों। लिपोमा का उपचार, अधिकांश लिपोमा को उपचार की आवश्यकता नहीं होती है जब तक कि वे असुविधा या अन्य जटिलताएं पैदा ना करें। आपके doctor द्वारा निम्नलिखित उपचार विधियों की सलाह दी जा सकती है। सर्जरी के बिना लिपोमा का उपचार, तो दोस्तों त्रिफला है, जैसा कि आप देख सकते हैं, त्रिफला काला बस्ती है, इसमें दो तीन चीज़ों का मिश्रण रहता है और स्टेरॉइड इंजेक्शन दिया जाता है जो मेडिसिनल होता है, और एक चिकवीड होता है दोस्तों, एक प्रकार की औषधि होती है। तो इन तीन चीज़ों का प्रयोग कर सकते हैं सर्जरी के बिना, और लेकिन बिना सर्जरी का इसका इलाज ठीक होता नहीं है दोस्तों। अब हम बात करते हैं सर्जरी द्वारा, सर्जरी सर्जरी द्वारा लिपोमा का उपचार। तो लिपोमा के उपचार के लिए निम्नलिखित शल्य चिकित्सा प्रक्रियाएं की जाती हैं। तो सर्जरी, तो जैसा कि आप देख सकते हैं दो प्रकार की है। एक तो पहला है लिपोमा रिमूवल सर्जरी, सेकंड है लिपोसक्शन। तो सर्जरी दो प्रकार की है दोस्तों, लिपोमा हटाने के लिए दो प्रकार की सर्जरी की जाती है। एक तो फर्स्ट है लिपोमा हटाने की सर्जरी, सेकंड है लिपोसक्शन प्रोसेस। तो दो प्रोसेस से होता है। तो अधिकांश लिपोमा को स्थानीय एनेस्थीसिया के प्रभाव में काट कर लिपोमा हटाने की सर्जरी को माध्यम से हटाया जाता है। लिपोसक्शन में क्या होता है, एक कॉस्मेटिक सर्जिकल प्रक्रिया। लिपोसक्शन का उपयोग से लिपोमा वृद्धि से वसायुक्त ऊतक को हटाने के लिए किया जाता है दोस्तों। तो <clears throat> दो प्रोसेस से होता है दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बता दिया। दोनों का मतलब लागत क्या होती है दोस्तों, अगर लिपोमा से हटाने की सर्जरी से जो प्रोसेस है अगर उससे, तो उसकी लागत बीस हज़ार से एक लाख रुपए, और लिपोसक्शन है उस प्रोसेस से अगर आप करवाते हैं सर्जरी तो चालीस हज़ार से एक लाख के बीच में इसकी कॉस्ट आती है दोस्तों। तो लिपोमा का मैंने सारा कुछ स्टार्टिंग से लेके अभी तक बता दिया दोस्तों कि लिपोमा <clears throat> का उपचार भी एकमात्र सर्जरी है दोस्तों, और दवाई से ठीक नहीं होता दोस्तों, तो सर्जरी ही एकमात्र इसका उपचार है। और इस सर्जरी की कीमत मैंने बता दिया है कि क्या लागत हो सकती है। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे नेक्स्ट आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद।